हेलो बच्छो मैं नेहासान फिर से उपस थी तूं आपके लिए लेकर के भाशा, लेपी, व्याकरण और बोलिया लेकर के बच्छो हम सबसे बहें जानते हैं भाशा क्या होती है क्योंकि हम अपने दैनिक जीवन में जो भाशा काम में लेते हैं उसके बड़े में आपको पता होना चीना क्या है, क्या उसका अर्थ होता है, क्या कौन सी भाशा से उसकी उत्पत्ती हुई है तो आए हम देखते हैं, हम आज के टॉपिश में चार चीज़े पढ़ेंगे, पहला है भाशा, फिर लिपी, व्याक्रण हम बोली, ठीक है तो सबसे बहें हम देखते हैं भाशा, बच्छो भाशा जो शब्द है यह भाशा स्ष्यम्त, इसकी उत्पती संस्कृत की भाश धातू से हुई है भाश धातू से हुई है और यह जो भाश धातू है, इसका शाप्दी क्या होता है बच्छो बोलना या फिर व्यक्त करना, या फिर व्यक्त वानी को बोलना या व्यक्त वानी तो भाशा का शाप्दी करती क्या हुआ जब प्राणी अपने मनों भावों को, अपने विचारों को वानी के हमादिम से व्यक्त करता है बोलता है या किसी और के सामने प्रकट करता है तो वो क्या होती है भाषा भाषा एक साधन होती है जो व्यक्ति के विचारों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँचाती है एक स्थान से दूसरे स्थान से तब पर ही क्या हुआ एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के और पहुंचाती है तो वह क्या हो जाती है भाषा तो भाषा क्या है वच्छो साधन है जो व्यक्ति के मनों भावों और विचारों को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तर पहुंचाती है ठीक है आप भाषा भाषा जो होती है तीन प्रक कर समझाओं तो वह मौखिक भाशा होती है मैं आपको यहां लिखकर समझा रही हूँ तो वह लिखित भाशा हो गई ठीक है लिखकर समझा रही हूँ तो यह वह लिखित भाशा हो गई बच्चों लिखित भाशा हो गई ठीक है और संकेतों की बातन से जब किसी बात को समझाया जाता है तो वहां होती है सानकेतिक भाशा ठीक है बच्चों जैसे मौकित, मैं आपको बोलकर समझा हुँ सारी चीज़शनक आपको लिखतें नहीं बता ली हुँ तो जो बातें जो विचार जो मनुभाव लिख कर विव्यक्त किये जाते हैं वो लिखित भाशा हो जाती है जो बोल कर समझाये जाते हैं जो बोल कर विचारों कर विव्यक्त करते हैं वो भाशा माखिक भाशा हो जाती है और संकीतों के माध्यम से जैसे आप देखते हैं यह पर पी वाला निशान उदाउस बनावाता है तो यह संगेत हैं किस चीट का संगेत है कि यहाँ पर पार्टिंग सुविधा अपलग नहीं है यहाँ पर नो पार्किंग है ठीक है ट्राइफेक पुलिस जो होती है यातायर पुलिस जो होती है वो इशारों की माध्यम से नियमों को समझाती है जन्केतों की माध्यम से नियमों को समझाती है और जन्ता को यातायर की नियमों के बारे में आफगत कराती है ठीक है तो यह थ भाष दातु से लिए गई है जिसका शब्दीकर्थ जो होता है वो होता है पोलना या विर्ट करना ठीक है बच्छों भाषा के रूप कितने होते तीन मौखित लिखिक और सांगेते ठीक है पहला था हमारा भाषा अब भाषा को लिखने के लिए कुछ चिन्द बनाए गए औ निश्चित व्यवस्थित चिन्दों को ही क्या कहा जाता है लीपी कहा जाता है भाषा का लिखित रूपी क्या कहलाता है ठीक है तो लीपी का शब्दीकर्थ क्या हुआ लिखना अर्थार भाषा को लिखने के लिए जो हुमारे आचारे छे जो विद्वान से उन लोगों तो यह निष्चिद चिन्ड जो थे भाशा को लिखने ए लिए वह निष्चित चिट्ट नहीं किया Kuelle करा है बच्छों व निश्चित चिन नहीं क्या कहला ही यह लिपी त कर आपको 1234 सुनते ही आपके दिमाग में क्饮ाग में यहाते हैं अपकी में इत्राए तो यह इत्राए धिन्चित हो गर लियुद के लिए उस लिक्षि दो निश्चित चिन्दों को ploys लिपी कहा जा génér screams हमारी व्याकरण मनि है और लीपी में लीपी मतलब लिखना अब इसको समझ Felix कैसे लिखोगे वड़िवस्थित क्रम को ही लीपी कहते हैं ठीक है वड़िवस्थित क्रम को क्या कहते हैं लीपी कहते अब ये वर्ण क्या होते हैं, वो हम व्याकरण में देखते हैं, ये वर्ण क्या होते हैं, हमारा पहला टॉपिक भाषा और दूथरा टॉपिक लिपी त्लियर है, अब व्याकरण क्या होती है, भाषा को शुद बोलने, पढ़ने और लिखने के लिए कुछ नियमों का पालन क जैसे अगर हम गाड़ी चलाना सीक रहें तो गाड़ी चलाथे शमें में हमें कुछ निवयम का पालन करो मज़िए सीड़ेट है newest आप फॉर विलर चड़ा रहे हो तो आपको उसके अनुसरी पोलो करने पड़ोजेए उसक निवयम कापलन करना पड़ता है अगर आप टू भी लगें दूपर ही आवा हम चला रहे हो तो आपको उसके अनसार नियों का पालम करना पड़ता है तो व्याकरण क्या होती है बच्चों भाशा को शुद शुद बोलने पढ़ने लिखने के जो नियम होता है लिखने के जो नियम होते हैं बच्चों वही क्या कहलाती है व्याकरण के लाती है व्याकरण को तीन भागों में बाटा गया है व्याकरण के अंग आप मालोगा व्याकरण की जो अंग होते हैं जिनसे हम पढ़ना सीखते हैं, बोलना सीखते हैं, लिखना सीखते हैं, वो कितने होते हैं, तीन, इसमें पहला होता है वर्ण विवस्था या वर्ण विचार, दूसरा होता है शब्द विचार, और तीसरा होता है वाग्य विचार. वर्ण विचार के अंदर आपके स्वरोव इंजन आते हैं अगर आपको स्वरोव इंजन आ गए तो स्वरोव इंजन से आप शब्द बनाना सीखते हो अगर आपको शब्द बनाना आ गए शब्द निर्मान की प्रक्रिय आ गई जिसके अंदर संधी आ दिये, समास कर रहे हैं, उपसर्ग, प्रत्य, इत्यादी आते हैं अगर आपको वो कार्य आता है, तो आपको शब्द निर्मान आ जाता है, शब्द बनाना आता है और यदि आपको वर्ण और शब्द दोनों आ गए, तो आप वाक्य भी आसानी से बना सकते हो उसे बहुत ही आराम से आप शब्दों को वाक्यों में बदलकर अपने बात को स्वष्ट कह सकते हो जो समबाद है खाया है तो नसरी विचार के लिखेत रूफ को लिपय केते हैं वयाखलयन क्या होती है भार्शा को शुद्ध फढ़ने पालनल करना पड़ता है और वो नियम किसमें दिये गए है, व्याक्रण में दिये है, व्याक्रण की बाद जम से ही हम शुद और अशुद भाषा की लेख, लेख या लिखने को, सुनने को, सुन तो हम कैसे भी सकते हैं, शुद भी सुन सकते हैं, शुद भी सुन सकते हैं, लेकिन भाषा को शुद लि पनेख के अधरित कोई और ऐसा थान है। नहीं फिर राजिस्थान में क्या बोली जाती है राजिस्थानी या राजिस्थान के अतिरत कोई ऐसा इस्थान है जहां राजिस्थानी बोली जाती है नहीं तो कहने का ताथ परिक्याने यहां कि बोली जो होती है वो इक निश्चित शेत्र में बोली जाती है वो क्या कहलाती है बोली कहलाती है लेकिन वही बोली जब सहित्य सरजन में काम आती है यानि उसी बोली पर सहित्य लिखा जाता है उसी बोली में सहित्य लिखा जाता है सहित्य सरजन किया जाता है तो वो क्या हो जाती है बच्चो उप भाशा क्या हो जाती है उपभाशा जैसे सूर दाजी थे सूर दाजी ने ब्रज भाशा का प्रयोग किया था अब ब्रज भाषा क्या है बच्चों क्या ये भाषा है नहीं ये उप भाषा है क्योंकि ये बोली है और बोली यानि बोली जो है उसको अगर साहित्य में काम में लिया उन्होंने साहित्य सुर्दिन किया उस पर तो वो क्या हो गई उप भाषा हो गई तुल्सी दाजी है तुल्सी दाजी की भाशा कौन सी थी? आवधी कौन सी थी? आवधी ऐसे आप भारते इंदुजी को लीजिए या जो अधुनिक कवी है उनकी भोली खड़ी भोली है तो खड़ी भोली भी क्या हो गई? उप भाशा हो गई बचो कि हमारी जो आटवी अनुसूची है भारती समिधां की उसके अंदर हमारी 22 भाषाओं को सम्मिलित किया गया है भारत जो है वानेक भाषाओं का देश है तो 217 के लगवट भाषा είναι हमारी भारत में बोली जाती हैं उनamel से 22 भाषाओं जो है वो हमारी अनुसूचियों में शा मिला, गुजुराती, हिंदी, कंड़, कौक्णी, कश्मीरी, किती हो गई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक है, कश्मीरी, मराथी, मनिपुरी, मल्यालं, ठीक है, मल्यालं, फिर, नेपाली, पंजाबी, संधी, संस्क्रेट, उर्दू, उर्दू, उर्या, तमिल, के लगू, कितनी हो गई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, गारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, बच्चों, पहले ये अठारा भाशाएं, जो थी, यही केवल अनुसुची में सम्मिलित थी, चार भाशाओं को बाद में चुड़ा गया, वो कौन-कौन सी थी, मैथिली, संधाली, बोडो, और डोगरी, इन चार भाशाओं को हमारी समिधान की आठ्वे अनुसुची में बाद में चुड़ा गया, पहले ये अस्मी, बंगला, खुजराती, हिंदी, कंडर, कौक्णी, कश्मीरी, माराथी, मनिपुरी, मल्यालम, नेपाली, पंजाबी, संधी, संस्कृत, उर्दू, उर्दू, उ ये थी हमारी आज की कक्षा, आप से फिल मिलेंगे अगली कक्षा में अगली टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद